लुद्याना के सुनिला और उसकी बेवी रीटा एक अच्छे और संपन परिवार से तालोग रखते थे एक दिन रीटा के भावी उसके घर आती है रीटा तुझे तो पता है तेरा भाई कुछ नहीं करता उपर से दो बच्चों की जिम्मेदारी बेटी भी बड़ी हो गई है तो तो बुवा है कुछ मदद कर सकती है तो कर देना कहां पैसे हैं भावी बस समझ लो किसी तरह हम लोग भी दिन काट रहे हैं दो ही तो कार है और मेरे बेटी भी बड़ी हो रही है अब उसके लिए कार लेनी है तो दस लाग का खर्चा तो लगी जाएगा तब ही वहां सुने ला जाता है अरे शशी क्या है तो हमेशा पैसों के लिए परिशान क्यों रहती है पैसे क्या जरूरती बेटी की शादी इतने बड़े घर में तैक करने की अरे पैसे नहीं थे तो ऐसे ही कर देती कहीं शादी इतने बड़े होटल में क्यों कर रही है शादी लेकिन यहाँ तो मामला शादी का है डेटता ही है दरअसल तेरे भती जी के P.A.F. के पैसे आने है पर उसमें देर हो रही है जैसी ही पैसे आ जाएंगे मैं तरी अकाउंट में डलबा दूँगी ठीक है हम लोग सोच कर बताएंगे तब ही वहाँ बती जा जाता है फूपा जी आप लोगी मदद कर सकते हैं वरना तो कैसे काम होगा समझ में नहीं आ रहा मैं बादा करता हूँ जैसे ही पैसे आ जाएंगे मैं आप लोगों को वापस कर दूँगा आँ भई ठीक है अब देख भई हमारे लड़के तो सारा दिन घर पर पड़े रहते हैं ना कमाते हैं ना कुछ कमाने की इच्छा रखते हैं लेकिन चल यह ले कितने पैसे चाहिए जी चार लाख रूपे ठीक है लेकिन पैसे ध्यान से वक्त पर वापस लोटा देना सुने मुसिबत के वक्त बीवी के भतिजे की मदद तो कर देता है लेकिन उन लोगों के जान के बाद देख ले रिटा तेरे माय के वालों ने मांगा तो दे दिया वरना इन लोगों का मुझे कोई भरोसा नहीं है अरे क्यों भरोसा नहीं है इससे पहले तो कभी इन लोगों ने आपसे मदद भी नहीं ली हाल ही तो नहीं लेकिन पैसे के किल्लत ही रहते ना इन लोगों के पास आरे ठीक है ना नहीं लाटा पाए तो भाती जी किसे सुराल से निकाल देंगे सुना है बड़े गर में शादी हो रही है सुनुल और रीटा पैसे तो दे देते हैं लेकिन अगले रोजी हाँ भई साले साब क्या हाल है ठीक हूँ जीजा जी क्या बात है सालों बाद आपका फोन जरूर कोई बात होगी बताएए ना अरे वो तेरी बड़ी भावी आई थी बेटी की शादी कर रही है न तो पैसे लेने के लिए मैंने दे रही है चार लाग सोचा भई किसी गरीब की बेटी की शादी हो रही है पुणिया मिल जाएगा अच्छा किया जी जा जी उनका बेटा बहुत मैनती है जल्दी लोटा भी देगा वहीं रीटा भी फोन करके हर किसी को पैसे देने की बात करती है रीटा की भाबी शर्शी के पास उसके भाई का फोन आता है यह तो ना सुनिल से पैसर लिये हैं क्या नहीं भाई सिर्फ बात की है बोल तो रहा है कि दे देगा वो लोग मदद करने वालों में से नहीं है और मदद कर भी दे लेकिन समाज में गा गा कर हालत बुरी करते थे अब गाने दीजे न भाई मैं क्या कर सकती हूँ मेरी पस कोई option भी तो नहीं है बेटी की अगले हफते शादी जो है शर्शी की बेटी की शादी हो जाती है लेकिन शादी की एक मेने बाद ही सुनल का फोन भती जी के पास आता है हाँ भई शादी तो हो गई हम लोगों की दुगासे अब देख ऐसा ही फाइदा होता है पैसे वाले रिष्टेदार होतो तेरे वक्त पर हम कैसे खड़े हो गए थे लेकिन अब पैसा लोटा दे बही जी मैंने पीएफ के लिए अपलाई कर दिया था उसकी नोटिफिकेशन्स मैं आपको भी भेज देता हूँ मुझे लगता है दस दिन में पैसे आ जाना चाहिए जैसे ही पैसा आएगा मैं आपके अकाउंट में डाल दूगा और अना जी ना कोई नोटिफिकेशन नहीं चाहिए पैसा चाहिए पैसा ठीक है अंकल बस दस दिन का समय दे दे दिजिए अभी हफता भी पूरा नहीं होता कि भती जी के पास उसकी गाउं की दूर की चाचा का फोन आता है और अब बटा क्या बात है सुनिल के कोई पैसे ले रखे है तो देर क्यों नहीं देता आचा अचा जी बात तो हुई थी दस दिन का वक्त मांगा है उमीदे हो ही जाएगा अर अब फोन कर रहा है रोज बता रहा ताकि बेटी के शादी में मदद की थी अब क्या है ना भला ही शादी दस दिन रोक देता है लेकिन सुने से मदद नहीं लेने चाहिए थी याद ना मधू की मदद करके कितना बदनाम कर दिया था उसने पूरे घर को सुसाइटी में हाँ चाचा जी मैं भी यही सोच रहा था कि उन लोगों से मदद नहीं लेनी चाहिए थी कई लोगों के फोन आ चुके हैं वही रीटा अपनी भावी को फोन कर देती है क्या है भावी कब पैसे लाटाओगी पता है ना ये कितना बोल रहे थी तुम्हारे बोलने पर मैंने पैसे दिये है भावी अब तो आपके बेटे की कार बेच दो और हम लोगों के पैसे दे दो अरे लेकिन रीटा बात तो तीन महीने की हुई थी ना अभी तो दो महीने भी नहीं हुए पैसा लिए थोड़ा तु सबर करो नहीं नहीं भावी वैसे मेरा बेटा डिक को आ रहा है आप लोगों के घर रहने के लिए उसको अच्छे से खिलाना पिलाना समझी भावी कुछ समझ में नहीं आता कि वो क्या करे वो बेटे से बात करती है अरे मा इन लोगों से मदद लेकर सच में बहुत बड़ी गलती कर दी मुझे खुद समझ में नहीं आता कि कैसे इन लोगों के पैसे जल से जल दे दो तब ही डॉरवल बचती है और रीटा का बीटा डिक को घर में आता है आओ बेटा मामे के घर पहली बार आये हो रहने आप पापा बोल रहे थी कि आप लोग पैसे का ब्याज तो दे नहीं पाओगे तो तब तक मैं यहीं रह लूँ और आप मैं एसी के बिना नहीं सो पाता आप लोग अपना देख ले न और पैसे जल्दी लटा दे न क्योंकि मैं दोड़ा जल्दी जाना चाता हूँ रीटा का फोन शर्षी के पास आता है भाभी पैसे कब तक दोगे बेटे की विदाय के बाद शर्षी के घर का माहूर बिलकुल बदल जाता है वो हर वक्त बेटे से उसके पीएफ के पैसे पुछती और पीएफ यानि कि सरकारी का आजकल आजकल में पूरा एक महिना और बीच जाता है भाभी मैं और ये अमरीका जा रहे हैं घूमने के लिए पैसे की बहुत जरूरत है रीटा मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ कि जल से जल पैसे का इंतिजाम कर दू लेकिन पक्का नहीं बोल सकती तबी सुनिल का फोन भातीजी के पास आता है देख माना तीन महिने की बात हुई थी पैसे लोटाने के लिए लेकिन अभी मुझे पैसो के काफी ज़रूरता है मैं अमरीका जा रहा हूँ तो पैसे मैंने किसी से ब्याज में पकड़ लिया है तो हर महिने चार लाग का बीस ज़र ब्याज डाल देना मेरा अकाउंट में सुनिल फोन रखतेता है लेकिन भदीजा काफी परिशान हो जाता है वो ओफिस से शाम को घर आता है कि मा पूछती है क्या हुआ बेटा बेटा मा को सारी बात बता देता है मा भगवान के सामने हाठ जोड़ कर खड़ी हो जाती है और रोने लगती है कि तभी बेटे का मुबाइल पर मैसेज बचता है मा बाप पीएफ के पैसे आ गया है और वो ओन्लाइनी सुनिल के पैसे वापस कर दीता है भला हो भगवान का लेकिन आज एक बात तो समझ में आ गई मदद हमेशा उन लोगों से लो जो मदद के बदले आप से मदद में दी गई रकम ही वापस ले ना कि समाज में आपकी इस्ज़त